Good evening all of you. आज का हमारा टॉपिक है tissue, ठीक है गाइज, tissue, ठीक है। तो हम, हम बात करें tissue की बात करें तो सबसे पहले हम बात करें सेल की, ठीक है। जो सेल होती है तो सेल बहुत सारी सेल मिल करके, मतलब जो हमारी जो बॉडी होती है, बॉडी की जो स्मॉलेस्ट जो स्ट्रक्चरल और फंक्शनल जो यूनिट होती है उसे हम क्या कहते हैं, सेल, ठीक है। सेल के बाद में सेल के group of cell, group of cell मिलकर के क्या बनाती है, tissue में बनाती है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करें सेल की, तो सेल क्या होती है, सेल को हम बोलें तो ये क्या होती है, smallest, smallest structural, smallest structural, structural and functional, functional unit of the body, of the body is called cell, is called cell, ठीक है। ये क्या कहलाती है, सेल कहलाती है। तो हमने बात की गई जिसमें structural, uh, smallest structural and functional unit of the body is called cell, ठीक है। सेल के बाद में हम बात कर रहे हैं आज किसकी, सेल की, सेल की हमने पिछले टॉपिक में बात की है, आज हम बात करेंगे tissue की, ठीक है। तो tissue के बारे में हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो tissue क्या होता है, tissue के बारे में बात करें तो इसमें क्या होता है, मतलब बहुत सारी मतलब कि सिमिलर सेल मिलकर के क्या बनाते हैं, tissue बना, बनाने का काम करती है, सिमिलर सेल, ठीक है। तो इसमें हम बात करें तो इसको बोलते हैं group of, group of, group of cell, group of cell is called, is called tissue. इसको क्या कहते हैं गाइस, हम tissue कहते हैं, ठीक है बच्चों। तो सबसे पहले हम जो tissue की डेफिनेशन होती है, tissue की जो डेफिनेशन होती है उसका मतलब ये होता है group of cell is called tissue. जैसे मैं बात करूं cell plus cell plus cell plus cell, ठीक है। बहुत सारी सेल मिलकर के क्या बनाती हैं, ये सब मिलकर के बहुत सारी सेल मिलकर के क्या बनाती हैं, ये tissue बनाती है, ग्रुप ऑफ सेल। ये क्या हो गई, एक सेल, एक, एक सेल ये हो गई, एक सेल ये हो गई, बहुत सारी सेल हो गई, और इस बहुत सारी सेल मिलकर के क्या बनाती हैं, ये मिलकर के एक tissue का निर्माण कर देती हैं, ठीक है। इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम tissue कहते हैं। तो इसकी जो डेफिनेशन है group of cell is called tissue, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ tissue. नेक्स्ट हमारा नेक्स्ट है इसके अंदर types of tissue, types of tissue. Next हमारा जो इसी के अंदर नेक्स्ट हम कंटिन्यू चल रहे हैं, तो इसको टाइप्स ऑफ tissue या क्लासिफिकेशन ऑफ tissue, या हम क्या बोल सकते हैं इसको, क्लासिफिकेशन ऑफ tissue. ये ऑब्लिक करके मैं बोलूँ, ये और करके लिख देता हूँ, और क्या बोल सकते हैं इसको, classification of the, classification of the tissue, ठीक है बच्चों। तो इसमें, अ, हमने बात की क्लासिफिकेशन की बात करी, या तो हम क्या बोल रहे हैं types of types of tissue बोल रहे हैं, या हम क्या बोल सकते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ tissue. इस टाइप से ये क्वेश्चन आएगा एग्जाम में। तो आप लोगों को क्या करना है बेटा, इसमें बोलना है कि जो क्लासिफिकेशन के अंदर दे रखा है, ठीक है। तो एक मिनट में देख लेता हूँ जो पूरी स्क्रीन आ रही है नहीं आ रही है, ठीक है, आ रही है। तो इसके बाद नेक्स्ट है, तो इसमें क्या हुआ, टाइप्स ऑफ tissue या क्लासिफिकेशन ऑफ tissue, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं क्लासिफिकेशन ऑफ tissue. ये होते हैं बेटा, ये होंगे हमारे कितने टाइप के होते हैं, फोर टाइप्स के होते हैं। टाइप्स, अ, कितने टाइप्स के होते हैं, फोर टाइप्स में डिवाइड किया गया है इसको, फोर टाइप्स, फोर टाइप्स के होते हैं। जो हमारे टाइप्स, जो tissue के जो टाइप होते हैं वो कितने टाइप के, फोर टाइप के tissue होते हैं। नंबर एक होता है हमारा एपिथेलियम tissue, एपिथेलियम tissue. दूसरा होता है हमारा बच्चों कनेक्टिव tissue, कनेक्टिव tissue. इसके बाद में बच्चों तीसरा हमारा जो tissue होता है वो होता है हमारा मस्कुलर tissue, मस्कुलर tissue. जो हमारा जो चौथा टाइप होता है tissue का वो बच्चों होता है नर्वस tissue. क्या कौन सा होता है, नर्वस tissue, ठीक है। तो अब बच्चों इसमें आप लोग कमेंट करके बताओगे कि ये चारों चारों टिश्यूओं के नाम आप लोगों को याद हुए या नहीं हुए, ठीक है। तो जो हमारा सबसे फर्स्ट जो tissue था एपिथेलियम tissue, नंबर दो पे आता है हमारा कनेक्टिव tissue, नंबर तीन पे आता है मस्कुलर tissue और चौथे नंबर पे आता है हमारा नर्वस tissue, ठीक है। तो गाइस जो इसमें फर्स्ट हमारा हम बात करेंगे अब किसकी, एपिथेलियम tissue की। जो फर्स्ट हमारा tissue है वो है epithelium tissue, epithelium, epithelium tissue होता है, एपिथेलियम tissue. तो एपिथेलियम tissue क्या होता है, ये हमारी जो हमें क्या करता है, एक प्रोटेक्टिंग लेयर का काम करता है, ठीक है। जो हमारी बॉडी की जो स्किन, स्किन होती है, स्किन एक तरीका से हमारी जो पूरी जो स्किन जो पाई जा रही है एपिडर्मिस जो बनाने का काम करता है वो हमारा एपिथेलियम tissue ही करता है, ठीक है। तो ये हम इसकी डेफिनेशन की बात करें तो एपिथेलियम tissue क्या होता है, epithelium tissue is the protecting layer of the skin. ये क्या होती है, हमारी प्रोटेक्टिंग लेयर होती है, ठीक है। तो epithelium tissue, epithelium, epithelium tissue, epithelium tissue is the protecting, protecting, protecting layer, protecting layer of, of the body. Body की क्या है, प्रोटेक्टिंग लेयर होती है, protecting layer of the body, body की प्रोटेक्टिंग लेयर होती है, which, which cover, which cover, which covering, cover कह दो या क्या कह बोलेंगे, which covering the, which covering the, which covering the skin. ये क्या करती है, स्किन को कवर करती है। And, and inner, and inner lining, inner lining, inner lining of, inner lining of muscular, inner lining of musculo, inner lining of musculo hollow organ, musculo hollow organ, ऑर्गन में पाई जाती है, मस्कुलो हॉलो ऑर्गन के अंदर पाई जाती है। और कहाँ पाई जाती है? बॉडी कैविटी, बॉडी कैविटी। और कहाँ पाई जाती है? डक्ट के अंदर, डक्ट, डक्ट के अंदर पाई जाती है। जितनी भी हमारी डक्ट होती है उनके अंदर पाई जाती है। एंड ग्लैंड्स, एंड ग्लैंड्स इनके अंदर पाई जाती है। Is called, इसी को हम क्या कहते हैं? इसी को हम एपिथेलियम tissue कहते हैं। Is called, is called, is called epithelium tissue. इसको क्या कहा जाता है? इसी को हम एपिथेलियम tissue कहते हैं बच्चों। ठीक है, सबको दिख रहा है कि लास्ट तक आ रही है स्क्रीन? ठीक है बच्चों, तो ये क्या होती है हमारी, इस टाइप से एपिथेलियम tissue होता है। ठीक है, तो एपिथेलियम tissue क्या होता है? Epithelium tissue is the protecting layer of, of the body which covering the skin. ये क्या करता है? विच कवर करता है स्किन को। And inner lining of, inner lining of musculo, inner lining of musculo, musculo hollow organs और comma body cavity and duct and glands is called epithelium tissue. ठीक है बच्चों, तो जो एपिथेलियम tissue होता है ये पूरी बॉडी को क्या करता है? कवर करके रखता है, स्किन को कवर करके रखता है। उसके बाद हमारे हॉलो ऑर्गन होते हैं, हॉलो ऑर्गन को भी क्या करता है? कवरिंग देता है ये। ठीक है, उसके बाद में जो डक्ट होती है, डक्टों में डक्ट होती है। डक्ट का मतलब ये होता है कि जैसे कोई भी, जैसे आपकी पेनक्रियाज है तो पेनक्रियाज की क्या होती है, पेनक्रियाज की जितने भी सिक्रेशन होती है तो एक नलिका के रास्ते से दूसरी जगह मतलब किसी दूसरे ऑर्गन्स के अंदर पहुंचाने का जो काम करती है उसको हम डक्ट कहते हैं। ठीक है, एक ऑर्गन से दूसरे ऑर्गन को कनेक्ट करके एक डक्ट के माध्यम से अपने हार्मोन्सों को या एंजाइमों को रिलीज करने का जो काम करते हैं वो मतलब रिलीज करके उस डक्ट के माध्यम से पहुँचाया जाता है। एक ला-, एक टाइप से मानो एक नली का वो मा-, मान सकते हो, नली का बोल सकते हो हिंदी में बोले तो। तो डक्ट को, डक्ट को बनाने का काम करती है। इसके बाद में बोला है कि इसके अंदर, अ, ग्लैंड्स के कुछ मतलब जो ग्लैंड होते हैं ग्लैंड्स के अंदर भी एपिथेलियम tissue पाया जाता है। इस टाइप से ये पाया जाता है। ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं? एपिथेलियम tissue बोला गया है। अब इसके बाद हम बात करें नेक्स्ट एपिथेलियम tissue के बारे में। बच्चों एक बार उतार लो इसको या स्क्रीनशॉट ले लो आप लोग, इजी वे में समझा रहा हूँ आप लोगों को, इजी से इजी में उतार लिया होगा। चलो अब नेक्स्ट चलते हैं अपन। इसके बाद में नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं कि जो एपिथेलियम tissue है तो इसमें होलो ऑर्गन क्या होते हैं। ठीक है, अब जैसे आप लोगों को ये सारी चीज़ तो आ गया होगा, एपिथेलियम tissue क्या करते हैं, प्रोटेक्टिंग लेयर होती है किसकी, बॉडी की, बॉडी को प्रोटेक्टिंग करता है। इसके बाद में कवरिंग the skin, skin को कवर कर रहा है, inner lining of musculo hollow organ. अभी इसके बाद हम बात करें हम होलो ऑर्गन्स की, क्या होते हैं होलो ऑर्गन। ठीक है, अब हम बात करेंगे होलो ऑर्गन्स की। ठीक है, एक बार और बता देता हूँ, एपिथेलियम tissue तो क्या होता है, कवरिंग का काम करता है, प्रोटेक्ट। इसके बाद में आता है कनेक्टिव tissue. कनेक्टिव tissue मतलब ये क्या करता है, हमारे कनेक्टिव जो ब्लड वेसल्स, ब्लड जो ब्लड का काम करता है, ब्लड बनाने का काम करता है, कनेक्टिव tissue होता है। मस्कुलो, मस्कुलर tissue, मस्कुलर tissue जो मसल्स बनाने का काम करता है। नर्वस tissue, नर्वस tissue मतलब जो ब्रेन, ब्रेन को बनाने का काम करता है नर्वस tissue. ठीक है, नर्वस tissue, जो नर्वस tissue होते हैं दो टाइप के पाए जाते हैं, एक तो होते हैं इसमें, इसके अंदर न्यूरोग्लियल सेल होते हैं, एक, एक न्यूरॉन्स होते हैं। ठीक है, जो नर्वस tissue होते हैं दो टाइप के, एक तो नर्वस न्यूरॉन्स होते हैं, एक तो न्यूरॉन होते हैं, न्यूरॉन सेल होती हैं, और एक होते हैं न्यूरोग्लियल सेल, न्यूरोग्लियल सेल, ठीक है। ये दो टाइप के होते हैं नर्वस, जो नर्वस tissue होते हैं, नर्वस tissue, नर्वस tissue को जो डिवाइड किया गया है दो टाइप के नर्वस tissue होते हैं। एक तो होते हैं न्यूरॉन्स होते हैं, दूसरे होते हैं न्यूरोग्लियल न्यूरोग्लियल सेल होती है, न्यूरो, न्यूरल सेल होती है, न्यूरो, न्यूरॉन्स जो होते हैं एक तरीके का सेल होती है, और ये दूसरा होता है न्यूरोग्लियल सेल। यही मतलब ये tissue मिलकर के ही बनाने का काम करते हैं, ठीक है बच्चों। अब इसके बाद हम नेक्स्ट बात करें, अब सबसे पहले हम बात करें हॉलो की, ठीक है। हॉलो ऑर्गन, हॉलो ऑर्गन्स क्या होते हैं, ठीक है। तो हॉलो ऑर्गन की इसमें आया मस्कुलो हॉलो ऑर्गन एक बड़ा है, तो इसमें हॉलो ऑर्गन का मतलब होता है हॉलो ऑर्गन जो होते हैं, हॉलो ऑर्गन ऐसे ऑर्गन होते हैं जिनके अंदर क्या होती हो, जिनके अंदर एंट्री होती हो, एग्जिट होता हो, और जिसके अंदर चार दीवारें पाई जाती हो। तो ऑर्गन्स हमारे हॉलो ऑर्गन्स की बात करें तो ये हॉलो ऑर्गन सबसे पहले हम बात करें कि ऑर्गन्स, ऑर्गन्स दो टाइप के होते हैं, ठीक है। ऑर्गन्स की बात करूँ मैं, सबसे पहले हम बात करें ऑर्गन्स की, ठीक है। ऑर्गन, ऑर्गन, ठीक है। जो ऑर्गन्स होते हैं, स्मॉल में लिख दिया मैंने, जो ऑर्गन्स होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक तो हॉलो ऑर्गन होते हैं, हॉलो ऑर्गन होते हैं, हॉलो ऑर्गन, और दूसरे होते हैं पेरेन्काइमेटस ऑर्गन, दूसरा होते हैं पेरेन्काइमेटस, दूसरे ऑर्गन होते हैं पेरेन्काइमेटस ऑर्गन, ठीक है। एक तो होते हैं हमारे हॉलो ऑर्गन, दूसरे होते हैं पेरेन्काइमेटस ऑर्गन, ठीक है। हॉलो जो ऑर्गन होते हैं, हॉलो ऑर्गन, हॉलो ऑर्गन वो ऑर्गन होते हैं जिनके अंदर क्या होती हो, एंट्री होती हो, कोई भी चीज़ की एंट्री होती हो, एंट्री होती हो, जिनके माध्यम से एग्जिट होता हो, क्या होता हो, एग्जिट होता हो, मतलब कोई ऐसे ऑर्गन जिनके अंदर कोई भी चीज़ जा सकती हो और उससे क्या हो सकती है, जा करके बाहर एग्जिट भी हो सकती हो, ठीक है, या तो एंट्री कर सकती है और बाहर भी निकल सकती है हॉलो ऑर्गन के अंदर। और क्या होते हैं हॉलो ऑर्गन, एंट्री एग्जिट, और इसके अंदर पाया जाता है एंट्री होती है, एग्जिट होता है, लूमन पाया जाता हो उसके अंदर, लूमन होता हो, मतलब एक लंबे लूमन का मतलब होता है जिसकी लेंथ तो क्या हो ज़्यादा हो, लेंथ इंक्रीज हो, विड्थ क्या हो कम हो, थिन हो, मतलब कम, मतलब विड्थ जो विड्थ होती है वो लेस हो और लेंथ मोर हो, ठीक है, उसको हम कहते हैं, उनको कहते हैं लूमन। लूमन का मतलब हो गया जिसकी लेंथ तो क्या है ज़्यादा है, लेंथ तो होती है more, length more, length more than, than width, width की तुलना में क्या है उसकी लेंथ ज़्यादा होती है, तो उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम लूमन कहते हैं। एक होती है कैविटी, एक होती है कैविटी। कैविटी का मतलब होता है जिसकी क्या होती है length, length, length and, length and, length and width, width क्या हो, सिमिलर हो, समान हो, कैसी होती है सिमिलर, is called क्या कहेंगे ऐसे ऑर्गन्स को हम क्या कहते हैं, ऐसे ऑर्गन को हम कैविटी कहते हैं, ठीक है। ऐसी चीज़ को हम क्या कहेंगे, कैविटी कहते हैं, कैविटी, ठीक है, ऐसी चीज़ को हम क्या कहेंगे, कैविटी कहेंगे। तो कैविटी का मतलब ये हुआ, जो कैविटी होती है, कैविटी का मतलब होता है लूमन, कैविटी का मतलब होता है खाली जगह, खाली स्थान, खाली स्थान को हम बोलते हैं कैविटी बोलते हैं। ठीक है, जैसे मैं बात करूं, जैसे ये आप लोगों का इस टाइप से, जैसे ये हो गया स्टोमक हो गया, ठीक है, ये क्या है तुम्हारा स्टोमक है। तो इस स्टोमक के अंदर क्या हो गया, ये एक तरीका से कैविटी हो गई, ये क्या हो गई, कैविटी हो गई, ये एक तरीका से कैविटी हो गई जिसकी लंबाई और चौड़ाई और ये क्या है, सब समान है, इसकी लंबाई भी समान है और इसकी विड्थ मतलब कि इसकी चौड़ाई भी समान है, दोनों समान है, तो इसको मतलब बोल देंगे हम, इसको कैविटी बोलेंगे इसको। स्टोमक, स्टोमक क्या होता है, स्टोमक के अंदर क्या पाई जाती है, कैविटी पाई जाती है। जैसे इसको ऊपर से ऊपर की ओर क्या पाया जा रहा है, इसोफेगस पाया जा रहा है, जिसमें विड्थ तो क्या है कम है, जबकि लेंथ क्या है ज़्यादा है, लेंथ ज़्यादा है, इसमें लेंथ ज़्यादा है, तो इसको क्या कहेंगे, इसको हम लूमन बोल देंगे, लूमन। तो लूमन क्या हो गया, एग्जाम्पल के लिए लूमन हो गया इसोफेगस, लूमन क्या हो जाता है, इसोफेगस हो गया, लूमन की जगह पे इसोफेगस, ठीक है, इसोफेगस हो गया। तुम्हारा इंटेस्टाइन हो गई, क्या हो गई, स्मॉल इंटेस्टाइन हो गई, लार्ज इंटेस्टाइन हो गई, स्मॉल इंटेस्टाइन हो गई, ठीक है, ये हो गया। अब तुम्हारे जैसे मैं बात करूँ इसमें, इसमें तुम्हारा गॉल ब्लेडर हो गया, कैविटी के अंदर गॉल ब्लेडर हो गया, गॉल ब्लेडर हो गया, वो गॉल ब्लेडर के अंदर क्या पाई जाएगी, कैविटी पाई जाएगी, ठीक है। ओरल कैविटी हो गई, ओरल कैविटी हो गई, नेजल कैविटी हो गई, ओरल कैविटी हो गई, नेजल कैविटी हो गई, ये सारी क्या हो गई, ये कैविटी होती है, ठीक है। अब लूमन तुम्हारा ये बता दिया मैंने, जैसे इसोफेगस हो गया, स्मॉल इंटेस्टाइन हो गया, ट्रेकिया हो गया, ट्रेकिया के अंदर भी लूमन पाया जाता है, ठीक है, ये सब जगह क्या पाए जाते हैं, लूमन पाए जाते हैं, ठीक है, इस टाइप से। अब इसमें बात कर रहे हैं, ये तो हमारे क्या हो गए, हॉलो ऑर्गन हो गए, ठीक है बच्चों। तो जिसमें एंट्री होती हो, एग्जिट होता हो, कोई भी सामान की एंट्री, कोई भी सब्सटेंस की क्या हो रही हो, एंट्री हो रही हो, बाहर निकल रहा हो, ठीक है। इसके बाद में लूमन होता हो और उसमें क्या होती है, वो कैविटी पाई जाती है। ऐसे ऑर्गन को हम क्या कहते हैं, हॉलो ऑर्गन कहते हैं। जैसे आपने खाना खाया तो खाना इसोफेगस में गया, इसोफेगस में एंट्री हुई, फिर उसके बाद में क्या हुआ, स्टोमक में पहुंच गया, एग्जिट भी हो गया, एंट्री भी हुई, एग्जिट भी हो गया। फिर उसके बाद में क्या हुआ, पाया जा रहा है, उसके अंदर लूमन और कैविटी पाई जाती है। जैसे स्टोमक में पहुंचा तो वहाँ पर क्या पाई जाती है, वहाँ पर कैविटी पाई जाती है। जब जैसे इसोफेगस, इसोफेगस था वहाँ पे क्या पाया जाता है, इसोफेगस के अंदर तो लूमन पाया जाता है। जैसे स्टोमक में पहुंचा तो वहाँ पे क्या पाई जा रही है, कैविटी पाई जा रही है। तो ऐसा ऑर्गन को हम क्या कहते हैं, या तो वहाँ पे लूमन पाया जाता हो या क्या पाई जाती हो, कैविटी पाई जाती है। ऐसे ऑर्गन को हम क्या कह सकते हैं, हॉलो ऑर्गन। नेक्स्ट है हमारा पेरेन्काइमेटस ऑर्गन। पेरेन्काइमेटस ऑर्गन वो ऑर्गन होते हैं जिनके अंदर जो देखने में तो क्या आते हैं, सॉलिड नजर आते हैं। कैसे नजर आते हैं, मतलब सीन करने पे सॉलिड नजर दिखाई दे रहे हैं, और पर मतलब बीच में मिडिल में तो क्या होता है, मेडुला होता है, और आउटर क्या होता है, कॉर्टेक्स होता है, आउटर कॉर्टेक्स होता है। ऐसे ऑर्गन्स को हम क्या कहते हैं, पेरेन्काइमेटस ऑर्गन कहते हैं। जैसे कि हमारा ओवरी है, ओवरी बीच में से कैसा होता है, सॉलिड नजर आता है, तो इसमें बीच में क्या होता है, वो मेडुला पाया जाता हो, और बाहर क्या होता है, फंक्शनल पार्ट पाया जाता है, जैसे कि इसमें कॉर्टेक्स पाया जाता है, कॉर्टेक्स, ठीक है, ओवरी हो गया। जैसे तुम्हारी पिट्यूटरी ग्लैंड हो गई, पिट्यूटरी ग्लैंड हो गई, ठीक है, पिट्यूटरी ग्लैंड हो गई, और आपकी अगर जैसे कि ओवरी हो गई, पिट्यूटरी ग्लैंड हो गई, एड्रिनल ग्लैंड हो गई, एड्रिनल ग्लैंड हो गई, ठीक है, थायराइड ग्लैंड हो गई। ये सारे ग्लैंड कैसे कैसे हैं, जिनके बीच में तो क्या पाया जाता है, बीच के अंदर एड्रिनल ग्लैंड हो गई, तुम्हारी किडनी हो गई, किडनी हो गई, किडनी, टेस्टीज हो गई, टेस्टीज हो गए। ये सारे ऑर्गन कैसे हैं? ये पेरेन्काइमेटस ऑर्गन होते हैं। जैसे किडनी का डायग्राम बनाए हम, जैसे किडनी है, इस टाइप से आपकी किडनी हो गई, ठीक है। तो किडनी में इस टाइप से क्या हो गए, इस टाइप से पिरामिड्स होते हैं, इसमें इस टाइप से पिरामिड्स पाए जाते हैं ना, तो इस टाइप से पिरामिड्स हो गए, ठीक है, इस टाइप से इसमें पिरामिड्स हो गए। तो ये क्या हो गया, बीच में ये मेडुला का काम कर रहे हैं, पिरामिड्स क्या हो गए, मेडुला का काम कर रहे हैं, इस टाइप से ये मेडुला का काम कर रहे हैं, ठीक है, इस टाइप से, ठीक है। ये तो इसमें इस टाइप से पिरामिड्स हो गए, ये मेडुला हो गया, बीच में क्या पाया जा रहा है, मेडुला पाया जा रहा है, और यहाँ पे क्या पाया जा रहा है, बाहर कॉर्टेक्स पाया जा रहा है। तो ये भी कैसा ऑर्गन है, ये भी एक पेरेन्काइमेटस ऑर्गन है। जो बाहर से तो क्या आ रहा है, जो बाहर से तो मतलब अंदर से बीच मतलब इनर से तो क्या आता है, सॉलिड नजर आता है। इनर साइड तो कैसा हो रहा है, इनर, इनर तो सॉलिड नजर आता है, सॉलिड। और आउटर साइड कैसा होता है, आउटर साइड, आउटर साइड मतलब फंक्शनल होता है, आउटर साइड फंक्शनल दिखाई देता है, उसी साइड उसको हम क्या कहते हैं, उसी को हम पेरेन्काइमेटस ऑर्गन कहते हैं, ठीक है। ये समझ में आया होगा होलो ऑर्गन और पेरेन्काइमेटस ऑर्गन क्या होते हैं, ठीक है बच्चों, सबको समझ में आया होगा होलो, होलो ऑर्गन और पेरेन्काइमेटस ऑर्गन, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट बात करते हैं, अब इसको हटा देता हूँ, अब उतार लिया होगा आप लोगों ने, साथ के साथ उतारते चलो, ठीक है बच्चों। इसके बाद हम नेक्स्ट बात कर रहे हैं, अब ये हो गया। इसके बाद है हिस्टोलॉजी। हिस्टोलॉजी का मतलब होता है मतलब कि जो tissue की जो स्टडी की जाती है उसको हम कहते हैं हिस्टोलॉजी, ठीक है। एक होता है साइटोलॉजी, एक वर्ड है आप लोगों का साइटोलॉजी और एक होता है हिस्टोलॉजी, ठीक है। दो वर्ड होते हैं, एक तो होता है साइटोलॉजी और एक हिस्टोलॉजी। जैसे साइटोलॉजी, साइटोलॉजी, साइटोलॉजी मीन्स होता है स्टडी ऑफ सेल, सेल की स्टडी को हम क्या कहते हैं, cytology. Study of the cell, of the cell, cell, cell की स्टडी को हम क्या कह रहे हैं, साइटोलॉजी मतलब होता है स्टडी ऑफ सेल, सेल की स्टडी, स्टडी को हम क्या कहते हैं, साइटोलॉजी कहा जाता है, ठीक है। उसी प्रकार से हिस्टोलॉजी होता है, नेक्स्ट वर्ड है हिस्टोलॉजी। इसका मतलब होता है, हिस्टोलॉजी का मतलब होता है study, the study, the, the study, the study of the tissue. जो tissue की स्टडी की जाती है, tissue की स्टडी की जाती है उसको हम क्या कहते हैं, study of the study, the the study of the tissue. Tissue की जो स्टडी की जाती है उसी को हम क्या कहते हैं, उसको हम हिस्टोलॉजी कहा जाता है बच्चों, ठीक है। tissue के बारे में स्टडी की जाए तो उसको कहते हैं हिस्टोलॉजी, और सेल के बारे में स्टडी की जाए तो उसको कहते हैं साइटोलॉजी। सेल के बारे में जो स्टडी की जाती है उसको साइटोलॉजी, और, और tissue के बारे में जो स्टडी की जाती है tissue के बारे में उसे कहते हैं हिस्टोलॉजी, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट बात कर, नेक्स्ट बात, बात करते हैं एपिथेलियम tissue की, ठीक है। एपिथेलियम tissue की हमने डेफिनेशन की बात कर ली थी, अब हम बात करेंगे किसकी, डेफिनेशन के बाद हम जो एपिथेलियम tissue होते हैं उसके टाइप की बात करेंगे, ठीक है। एपिथेलियम tissue के टाइप्स की बात करेंगे। Epithelium tissue, epithelium tissue, epithelium tissue, epithelium tissue is the, या it is a, it is the, it is the, it is the divided by, divided by the फोर, इसको भी कितने टाइप में डिवाइड किया गया है? फोर टाइप्स में, फोर टाइप्स में। इसको डिवाइडेड कितने टाइप्स में किया गया है? फोर टाइप्स में डिवाइडेड किया गया है। It is divided by, divided by the four types of epithelium tissue, of epithelium tissue. Epithelium tissue को कितने टाइप में डिवाइड किया जाता है? फोर टाइप्स में डिवाइड किया गया एपिथेलियम tissue को, ठीक है। तो एपिथेलियम tissue के मैं डिवीजन बता देता हूँ, डिवीजन कितने कौन कौन से टाइप में डिवाइड किया गया है इसको बच्चों। तो इसमें सबसे पहले जो हमारा एपिथेलियम tissue होता है, एपिथेलियम जो tissue है ये क्या करता है, इसे कहते हैं प्रोटेक्टिंग लेयर होता है, जो क्या करता है which cover the skin. Skin को एक तो क्या हमें प्रोटेक्टिंग लेयर देता है, प्रोटेक्टिंग का काम करता है, बॉडी को प्रोटेक्शन दे रहा है। दूसरा क्या करता है, which cover the skin, skin को कवर करके रखता है। इसके बाद में क्या बोला हमने, इनर लाइनिंग, जो इसकी जो इनर लाइनिंग होती है, inner lining of musculo hollow organs, जो मस्कुलो हॉलो ऑर्गन होते हैं उनकी इनर लाइनिंग बनाने का काम करता है, अंदर की लाइनिंग बनाने का काम करता है एपिथेलियम tissue। एंड डक्ट के अंदर पाया जाता है और किसके अंदर पाया जाता है, ग्लैंड्स के अंदर पाया जाता है, उसी को हम क्या कहते हैं, एपिथेलियम tissue कहते हैं। ये मैंने डेफिनेशन के अंदर आपको बताया था। तो सबसे पहले जो tissue होते हैं एपिथेलियम tissue कितने टाइप के होते हैं, फोर टाइप्स के बताए एपिथेलियम tissue. जो फर्स्ट हमारा होता है स्क्वेमस एपिथेलियम tissue, दूसरा होता है हमारा कॉलमनर एपिथेलियम tissue, तीसरा हमारा होता है क्यूबॉइडल एपिथेलियम tissue होता है, और जो चौथा नंबर पे जो हमारा tissue आता है बच्चों वो आता है हमारा ट्रांजिशनल एपिथेलियम tissue, ठीक है। अब एक एक करके हम बताएंगे, ठीक है। तो बच्चों फर्स्ट जो हमारा tissue आता है वो आता है हमारा squamous, squamous epithelium, epithelium tissue आता है फर्स्ट हमारा। इसके बाद में नेक्स्ट हमारा आता है, नेक्स्ट, नेक्स्ट नंबर टाइप है हमारा, दूसरे नंबर पे है कॉलमनर, कॉलमनर एपिथेलियम tissue, ठीक है बच्चों, एपिथेलियम tissue. तीसरे नंबर पे जो हमारा आता है वो आता है क्यूबॉइडल, क्यूबॉइडल एपिथेलियम tissue आता है, क्यूबॉइडल एपिथेलियम tissue आता है। और जो चौथे नंबर पे हमारा जो एपि, जो एपिथेलियम tissue आता है वो आता है ट्रांजिशनल, कौन सा आता है, transitional, transitional epithelium tissue, transitional, transitional epithelium tissue आता है हमारे चौथे नंबर पे, ठीक है बच्चों, एपिथेलियम tissue, ठीक है बच्चों, सबको आप पता पड़ गया अब tissue के बारे में। तो सबसे पहले बात की हमने एपिथेलियम tissue. एपिथेलियम tissue क्या करता है, हमारी बॉडी की प्रोटेक्शन करने का काम करता है और बॉडी को क्या करता है, कवर करने का काम करता है। जैसे कि हम बात करें, जैसे जो लेयर स्किन होती है, स्किन, स्किन होती है तो स्किन की कितनी लेयर पाई जाती है स्किन के अंदर, स्किन के अंदर तीन लेयर पाई जाती है। सबसे ऊपर, सबसे ऊपर की होती है एपिडर्मिस, एपिडर्मिस लेयर होती है। इसके बाद में नेक्स्ट लेयर कौन सी होती है, एपिडर्मिस लेयर होती है। इसके बाद में आती है हमारी डर्मिस लेयर होती है, डर्मिस लेयर। और तीसरी जो होती है वो क्या होती है, सबक्यूटेनियस, सब, सबक्यूटेनियस, टेनियस लेयर, ठीक है। तो ये तीन लेयर होती है हमारी, जो हमारी स्किन है, स्किन की कितनी लेयर होती है, तीन लेयर होती है स्किन की, ठीक है। तो इसमें बताइए एपिडर्मिस, जो एपिडर्मिस जो लेयर बनी बनी होती है वो कौन सी, कौन सी tissue बनती है, एपिथेलियम tissue से बनी होती है। इसके बाद में हमारी डर्मिस और सबक्यूटेनियस जो tissue होती है ये कनेक्टिव tissue से मिलकर बनी होती है, कनेक्टिव tissue से। फिर इसके बाद में आपका मसल्स आ जाती है, मसल्स के बाद में आपके फिर बोन्स आ जाती हैं, इसके बाद में ये हमारे tissue होते हैं। फिर इसके बाद ब्रेन जो बनाती है स्पेशल, तो उसको नर्वस tissue बोल देते हैं। जो मसल्स का काम बनाने का काम कर रही है उसको मस्कुलर tissue कहते हैं, ठीक है बच्चों। तो इसमें हम सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कि इसकी स्क्वेमस एपिथेलियम tissue की। स्क्वेमस एपिथेलियम tissue, अब इसमें वर्ड है, ये क्या है, एक लेटिन वर्ड से लिया गया है। स्क्वेमस वर्ड है जो किससे लिया गया है, लेटिन वर्ड से लिया गया है, लेटिन वर्ड से। किससे लिया गया है, लेटिन वर्ड। इसका जो ओरिजिन हुआ है वो किससे हुआ है, लेटिन वर्ड से ओरिजिन हुआ है, जिसका लेटिन में ओ एस, ओस का जो मतलब होता है, ओस का जो अ, मतलब है वो दिया होता है, फ्लैट होता है। किस, क्या मतलब होता है इसका, इसका मतलब होता है फ्लैट। तो लैटिन जो वर्ड है, लैटिन वर्ड स्क्वेमस जो tissue है, एपिथी-, squamous epithelium tissue Latin word से लिया गया है। लैटिन वर्ड मतलब होता है अस, अस का मतलब होता है स्क्वेमस, मस में जिसमें वर्ड लग रहा है ओ एस लग रहा है, तो अस, अस का मतलब होता है फ्लैट, जिसमें लैटिन वर्ड में हम क्या कहते हैं इसको फ्लैट बोलते हैं, अस को हम फ्लैट कहा जाता है, ठीक है। तो अब इसमें हम बात करें तो ये हमारे स्क्वेमस एपिथेलियम tissue है, ठीक है। सबसे पहले हम बात करें स्क्वेमस एपिथेलियम, इसमें क्या होता है कि ये जो स्क्वेमस एपिथेलियम tissue होता है ये हमारे हमेशा, अ, जो स्क्वेमस एपिथेलियम जो tissue होता है ये कैसे होता है, फ्लैट होते हैं, ये हमेशा फ्लैट पाए जाते हैं, ठीक है। तो इसकी मैं एक बार डायग्राम बनाऊं इसका, तो इस टाइप से पाए जाते हैं। एक बे-, ये हमारी मतलब जितने भी tissue होते हैं ऑल tissue के अंदर एक बेसमेंट मेम्ब्रेन होती है, बेसमेंट मेम्ब्रेन के ऊपर ही क्या होता है।